हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Product Review Hub में। अगर आप अपने घर के लिए एक chainsaw देख रहे हैं, जिसकी हेल्प से आप लकड़ी के बड़े हिस्से या छोटे हिस्से बहुत आराम से कर सकते हैं तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि आज हम आपके लिए five best chainsaw in India लेके आए हैं, जिन्हें हमने चूज उनकी क्वालिटी, बजट और कस्टमर फीडबैक के बेस पे किया है। और आपको उनको लेते टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम आपको हमारे five best chainsaw in India के बीच कंपैरिजन बताएंगे और इन सभी chainsaw के बाइंग लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी वीडियो। और हमारी लिस्ट में five best chainsaw in India है Stihl का M S one eight zero chainsaw, Sharpex का twenty inch electric chainsaw, I B L का five eight five eight C S chainsaw, Stihl का M S two five zero chainsaw और Sharpex का eighteen inch hand held chainsaw. तो चलिए अब हम हमारे best chainsaw in India को कंपेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें कंपेयर करते हैं इनके पावर सोर्स के बेस पे। तो आपके Sharpex के ये दोनों इलेक्ट्रिक chainsaw कॉर्डेड इलेक्ट्रिक है, वहीं आपके बाकी सारे chainsaw फ्यूल पावर्ड है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगी, अगर आपको लकड़ी के बड़े हिस्से करने हैं या फिर कोई हैवी ड्यूटी का वर्क करना है तो आप फ्यूल पावर्ड वाला chainsaw प्रीफर कर सकते हैं। पर अगर आपको लाइट से मीडियम टास्क करना है तो उसके लिए आपका इलेक्ट्रिक chainsaw परफेक्ट होगा। और अगर मैं बात करूं इंजन की पावर की, तो आपको इन सभी chainsaw में से सबसे ज़्यादा इंजन पावर Sharpex के 28 इंच इलेक्ट्रिक chainsaw में देखने को मिलती है। इसमें आपको 4 हॉर्स पावर देखने को मिलती है। वहीं Stihl के एम एस वन एट जीरो में आपको टू एच पी मिलती है, IBL में three point two H P, Stihl के एम एस टू फाइव जीरो में थ्री एच पी और Sharpex के एटीन इंच chainsaw में आपको थ्री हॉर्स पावर देखने को मिलती है। और अगर मैं बात करूं चेन लेंथ की, तो आपको Stihl के एम एस वन एट जीरो में सिक्सटीन इंचेस मिलती है, Sharpex में twenty eight inches, I B L में एटीन इंचेस, Stihl के एम एस टू फाइव जीरो में ट्वेंटी इंचेस और Sharpex के इस chainsaw में आपको एटीन इंच की चेन लेंथ मिलती है। और अगर मैं बात करूं फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की, तो आपको Stihl के M S one eight zero chainsaw में टू फिफ्टी एम एल की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है, IBL में फाइव फिफ्टी एम एल और Stihl के M S two five zero chainsaw में आपको थ्री हंड्रेड एम एल की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। और अगर मैं बात करूं ऑटोमेटिक चेन ऑयलर के फंक्शन की, तो ये फंक्शन आपको इन सभी chainsaw में देखने को मिलता है। ये फंक्शन बार और चेन को लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है और उसकी परफॉर्मेंस को इंक्रीज करने में हेल्प करता है। और अगर मैं बात करूं इन सभी chainsaw के वेट की, तो उसे बताने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो यूजफुल लग रही है तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon, क्योंकि हम ऐसे ही कंपैरिजन वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं इन सभी chainsaw के वेट की। तो आपका Stihl का M S one eight zero chainsaw four point two K G का है, Sharpex का ट्वेंटी एट इंच का ये chainsaw आपका एट पॉइंट एट के जी का है, IBL का सेवन के जी का, Stihl का M S two five zero chainsaw आपका फाइव के जी का है और Sharpex का एटीन इंच का ये chainsaw आपका सेवन के जी का है। और अगर मैं बात करूं इन सब की वारंटी की, तो आपको Sharpex के एटीन इंच के chainsaw में टू ईयर की वारंटी मिलती है। वहीं आपको Stihl के एम एस वन एट जीरो और IBL के इस chainsaw में सिर्फ सिक्स मंथ की वारंटी मिलती है और Sharpex के ट्वेंटी एट इंच और Stihl के M S two five zero chainsaw के साथ आपको कोई वारंटी नहीं मिलती।
और अगर मैं बात करूं इन सभी chainsaw के प्राइस की, तो मैं आपको पहले ही बता दूं इन सब के प्राइस चेंज होते रहते हैं, तो लेने से पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में जाके प्राइस जरूर चेक कर लें। पर इस टाइम आपको अमेजोन पे Stihl MS-180 का ये chainsaw 15,500 में मिल जाएगा। Sharpex का 28 इंच का ये chainsaw आपको 19,949 रुपीज़ में मिल जाएगा। IBEL का ये chainsaw आपको 7,468 रुपीज़ में मिल जाएगा और Stihl का MS-250 chainsaw आपको 25,689 रुपीज़ में मिल जाएगा और Sharpex का 18 इंच का ये chainsaw आपको 18,952 रुपीज़ में मिल जाएगा। और अगर आप इन सब chainsaw के अलावा होम के लिए कोई और अप्लाइंसेस लेना चाहते हैं और उसका रिव्यू पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट टॉप होम अप्लाइंसेस पे चेक कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारे सारे best chainsaw in India के बेस्ट बाइंग लिंक आपको हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon. और मैं मिलती हूँ आपको किसी नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ।